पूरे साल का चौथा ग्रहन और लगातार तीस दिनों के अंदर लगने वाला तीसरा ग्रहन जी हाँ ये ग्रहन तीस दिनों के भीतर लगने वाला तीसरा ग्लाई के महीने में पांच तारे को एक पार फिर से चंद्र ग्रहन लगने जा रहा है जी हां विज्ञान जहां चंद्र गहन को महजिक खगोली घटना मानता है वहीं जोतिश शास्त्र में बहुत जादा महत्र बताया गया है आपको बता दे कि 5 जुलाई को गुरु पोर्णिवा के दिन सुबा 8 बचकर 38 मिनट से आरम होगा और 9 बचकर खतम होगा वहीं आपको ये भी बता दे कि 11 बचकर 21 मिनट पर समाप्त होगा इस प्रकार से चंद्र गहन की अवधी बताई जा रही है दो घंटे 43 मिनट और 24 सेकंड इसकी उपचाया चंद्र गहन को अमेरिका यूरोप और आस्ट्रेलिया के हिस्सों में भी देखा आपको बता दे कि भारत में ये गहन नहीं देखाई देगा इसलिए भारत में इस ग्रहन का सूतक काल भी मानने नहीं होगा वहीं आपको ये भी बता दें कि ग्रहन में लगने वाला सूतक काल एक अशुब अवधी होता है जो कि ग्रहन से पहले लगता है और ग्रहन की समाप्ती के साथ ही उता है चंद्र ग्रहंठ में सूर्तक ग्रहंट लगने के समय नौ गंटे पहले प्रभावी हो जाता है और वहीं सूर्य ग्रहंठ में बारा गंटे पहले सूतक काल लगजाता है इसमें खाने पीने पर ध्यान देना होता है मंदिर के सभी कपाड बंद कर दिये जाते हैं नेक्स दिनान स्वीच वाल से आठीक रबूट